हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। तो चलिए आप लोगों के साथ शेयर करते हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी जो मूंग दाल से बनने वाली है। तो ये है मूंग दाल की मंगौड़ियाँ। तो इसको हमने कैसे बनाया है, तो यहाँ पास हमने ले लिया है 200 ग्राम के आसपास मूंग की दाल। तो छिलके वाली मूंग की दाल लीजिएगा क्योंकि इससे ना बहुत टेस्टी मंगौड़ियाँ बनती हैं। तो यहाँ पास दाल को हमने तीन चार पानी से अच्छे से धुलाई कर लिया है ताकि जो इसमें थोड़ा बहुत डस्ट लगा हो, कचरा हो तो वो निकल जाए। और इसको सोक करने के लिए हम चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे। और ये करीब चार से पाँच घंटे का टाइम हो चुका है। तो मैं यहाँ पास आप लोगों को दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे तरह से दाल हमारी फूल चुकी है। आप इसको ना तीन चार पानी से एक अच्छे से फिर से धुलाई कर लेना है। अगर आपको इसको छिलके के साथ बनाना चाहते हैं तो ऐसे ही पीस लीजिए, अगर आपको छिलके निकालने हैं तो इनके आप छिलके निकाल सकते हैं। तो चलिए दाल को हमने अच्छे से धुलाई कर लिया है और इसको छान कर रख लेंगे क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और मैंने छिलके नहीं निकाले हैं क्योंकि जो छिलके के साथ मंगौड़ियाँ बनती है ना वो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। और इनका जो इनमें छिलके में पौष्टिक तत्व भी पाए जाते हैं वो नहीं निकलते हैं। और यहाँ पास मैंने दाल को दरदरा पीस लेना, एकदम महीन नहीं पीसना है, दरदरा पीस लेना है। हल्की हल्की एक दो दाल भी इसमें रहनी चाहिए, तब खाने में बहुत टेस्टी लगता है। चलिए दाल यहाँ पास हमने सारी पीस ली है। एक ही डायरेक्शन में ना इसको फेंट लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना। जैसे कि हम जब बड़े बनाते हैं तो उसकी दाल थोड़ा सा ज़्यादा फेंटते हैं। यहाँ पास थोड़ी देर के लिए तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेना है। और यहाँ पास आप लोग देख सकते हैं कि दाल का जो कलर है ना वो भी चेंज हो गया है। बस इसमें सारी चीज़ें अब ऐड कर देना है। तो इसमें हमने प्याज और साथ में हरी मिर्च ऐड कर दिया, थोड़ी सी धनिया पाउडर ऐड कर दी है और थोड़ा सा इसमें हमने ऐड कर दिया है धनिया पत्ता। अब धनिया पत्ता मसाले अपने अनुसार आप मिला सकते हैं। यहाँ पास मैंने कुछ ले लिए हैं सूखे मसाले, अजवाइन, जीरा, काली मिर्च, धनिया। ये सारी मसाले को ना अच्छे से थोड़े टाइम के लिए एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना, यानी भून लेना है। ज़्यादा नहीं, जलाना नहीं है। इनको हल्के से इनसे से खुशबू आने लगती है ना, तब तक इनको भुनना है। इसके बाद ठंडा कर कर इसका एक दरदरा सा मसाला तैयार कर लेना है, क्योंकि ये मसाला ना जो है हमारी मंगौड़ियों में जान भर देगा। तो चलिए यहाँ पास मैंने मसाला पीस लिया है। ज़्यादा मसाला हमने इसमें ऐड नहीं किया, करीब दो टेबल स्पून इसमें ऐड कर दिया है। अभी इसमें फ़िलहाल नमक ऐड नहीं करना है। मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया। नमक बनाने से जस्ट नमक ऐड करना है। तो चलिए कढ़ाई हमने रख दी थी तेल गरम करने के लिए और नमक इसमें ऐड कर कर अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि नमक सारी चीज़ों में अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पास हमने ले लिया सरसों का तेल और तेल मैंने जैसे बताया कि पहले ही थोड़े टाइम रख दिया गरम करने के लिए।
फटाफट से आप छोटे बड़े जैसे मंगौड़ियाँ खाना पसंद करते हैं, वैसी शेप में आप इस, इनको बना लीजिए। और सच में बहुत टेस्टी बने थे। इसके साथ खाने के लिए मैंने टमाटर की चटनी बनाई है, जो मैंने रेसिपी के साथ सूट नहीं की। आप चटनी बना सकते हैं, बच्चे हैं, बच्चे टमाटर केचप के साथ खा सकते हैं। आपको जो पसंद हो, मुझे टमाटर की चटनी, धनिया पत्ती की चटनी बनानी थी, वो हमने तैयार कर ली है। चलिए यहाँ पर हमने पूरी तरह से फिल कर दिया है, क्योंकि तेल वेस्ट नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना है रेसिपी बनाते हुए, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना मैनेज कर कर चलना चाहिए। चलिए यहाँ पास अच्छे से मैंने उल्टा पलटा कर गैस स्लो मीडियम कर कर पका लिया। लास्ट में गैस को हाई करना है, ताकि जो आ, हाई करने से क्या है कि इसमें जो मंगौड़ियों में तेल है ना वो बिल्कुल भी नहीं सोखता है। और यहाँ पास नैपकिन पेपर आप जिसमें चाहें उसमें निकाल सकते हैं। इसके बाद थोड़ी सी मिर्च, क्योंकि मंगौड़ियों के साथ मिर्च तो बनती है, अगर मिर्च फ्राई ना की जाए तो अधूरी है मंगौड़ियाँ। कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। एक छोटा सा लाइक तो बनता है।